हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम reasoning का SYLLOGISM का चैप्टर पढ़ेंगे, यानी कथन निष्कर्ष। और यहाँ से आपको लगभग चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके एग्ज़ाम में। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है और बहुत आपको टफ लगता होगा, लेकिन इतना टफ नहीं है। एक बार आपको सीखना है और फिर सारी चीज़ें आपको आसान लगेगी, ठीक है। तो बहुत बेसिक तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा, जैसे मैंने बाकी के चैप्टर सिखाए हैं, इस चैप्टर को भी हम वैसे ही पढ़ेंगे। ओके, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में वीडियो को शेयर ज़रूर करना है और telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। इतना काम आप करो, बाकी का काम मैं करता हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का चैप्टर कथन निष्कर्ष यानी SYLLOGISM। तो सबसे पहले हम देखेंगे कितने तरह से आप इसमें क्वेश्चन बना सकते हो और किस किस टाइप के क्वेश्चन। क्वेश्चन बहुत तरह से बन सकते हैं इसमें, है ना, बहुत काफ़ी टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन हम बेसिक चार टाइप, चार चीज़ें हम इसमें सीखेंगे, चार तरह के क्वेश्चन, और उन्हीं से सारे टाइप जो है बन जाएंगे। ओके, तो देखिए, अगर मैं कथन की बात करता हूँ तो कथन आपका चार तरह तरह का कथन होता है। कितने टाइप का कथन होता है? चार तरह का, चार टाइप का आपका कथन होता है। कैसे होता है चार टाइप का? पहला होता है आपका कुछ पर आधारित, कुछ पर आधारित, ठीक है। जैसे कुछ कुछ आम सेब है, कुछ सेब केले हैं, तो ये जो होता है आपका कुछ पर आधारित होता है। दूसरा होता है आपका सभी पर आधारित, सभी पर आधारित, ठीक है। सभी सभी सेब संतरे हैं, सभी कुत्ते बिल्ली हैं, ठीक है। इस तरह का जो कथन होता है वो आता है आपका सभी में, ठीक है। एक होता है आपका कुछ नहीं, कुछ नहीं वाला, जैसे कुछ आम सेब नहीं है, कुछ कुत्ते बिल्ली नहीं है, कुछ चूहे हाथी नहीं हैं। तो इस तरह का आपका कथन होता है। एक कथन होता है आपका कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं वाला, जैसे कोई शेर जानवर नहीं है, कोई चूहा खरगोश नहीं है। तो ये जो आपका कथन होता है वो हम फोर्थ नंबर में पढ़ेंगे। तो बेसिकली हमारे चार टाइप के कथन बनते हैं, चार टाइप के हमारे क्या होते हैं, कथन होते हैं चार तरह से, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आई कि कथन हमारे चार तरह से बनते हैं। क्लियर दिख रहा है ना? ओके। एक एक बात को आपको नोट करते हुए चलना है। बाकी के एक होता है केवल वाला, तो केवल वो इन्हीं में लगा करके देता है, केवल कुछ आम सेब है, तो इन्हीं से बनता है, है ना, वो अलग से नहीं है। तो उसको हम यानी ओनली वाला उसको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो बेसिकली चार तरीके से जो है आपके कथन बनते हैं। I hope कि आपको समझ में आई होगी इतनी बातें, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखते हैं और निष्कर्ष की बात करें तो निष्कर्ष आपके एक कथन से एक कथन से आपके सात निष्कर्ष बन सकते हैं। सात निष्कर्ष एक कथन से। एक मिनट, एक यहाँ पर मैं दोबारा से इसको लिखता हूँ। एक कथन से सात निष्कर्ष कैसे बनेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। एक कथन से सात निष्कर्ष जो है आपके बनते हैं। ये ये ठीक है, चार कथन आपके बन सकते हैं चार टाइप के, और सात निष्कर्ष आपके बन सकते हैं एक कथन से, ठीक है। कैसे? अगर किसी ने बोला, मतलब क्वेश्चन में बोला कुछ आम, कुछ आम, मैंने यहाँ पर अगर बोला कोई सा भी कथन आप ले सकते हो, कोई सा भी, कुछ आम या कुछ ए, यहाँ पर सीधी यहाँ पर लिख लेते हैं, कुछ ए बी हैं, ये जो है आपका कथन हो गया। तो इससे आपके सात, केवल सात ही निष्कर्ष निकल सकते हैं, ठीक है। इस कथन से सात निष्कर्ष निकल सकते हैं। जैसे आपको बोलेगा कुछ आम, जो कुछ ए बी है, ये आपका कथन है, निष्कर्ष क्या निकल सकता है, कुछ बी ए है, पहला निष्कर्ष। दूसरा निष्कर्ष है सभी ए बी हैं या सभी बी ए हैं, तीन निष्कर्ष हो गए, ठीक है। आगे है कोई ए बी नहीं है, चौथा निष्कर्ष, और कोई बी ए नहीं है, पांचवा निष्कर्ष। दो यहाँ से बनेंगे, कोई, सॉरी इससे बन गए हमारा कोई वाला हो गया, कुछ ए बी नहीं है, छठा निष्कर्ष, और कुछ बी ए नहीं है, सातवां निष्कर्ष। यानी सात ही निष्कर्ष निकल सकते हैं, यानी प्रत्येक से आप दो दो निष्कर्ष निकाल सकते हो, ठीक है। प्रत्येक कथन से दो दो निष्कर्ष निकाल सकते हो और एक ऑलरेडी ये होता है, ठीक है। तो दो इससे निकलेंगे, लेकिन एक इसमें कथन दिया रहेगा, तो जो कथन होता है वो निष्कर्ष नहीं होता, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी कि एक कथन से सात निष्कर्ष निकलते हैं। इतनी काम की बात नहीं है, वैसे ही मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ तो ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, केवल आपको ये याद रखना है कि चार तरह के आपके कथन होते हैं, बस। अब पहला टाइप आता है, पहला कथन कुछ कुछ पर आधारित, ठीक है। पहला कथन है आपका कुछ पर आधारित। यहां से हम सीखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। कुछ पर आधारित, इसको मैं थोड़ा सा यहां पर लिख लेता हूं, ठीक है। तो पहला है आपका, पहला कथन है कुछ पर आधारित। क्या है कुछ पर आधारित? बोला है कुछ ए बी है। अगर आपका ये कथन है कुछ ए बी है, अभी हम एक एक करके कथन को देखेंगे, फिर आगे चल के मिक्स भी करेंगे। तो कुछ वाला कैसे बनाएंगे? अगर ये कथन है आपका कि कुछ ए बी हैं, कुछ ए बी हैं, इतना आपको कथन दिया हुआ है, कुछ ए बी है। अब यहां से आपके कितने निष्कर्ष निकल सकते हैं देख लेते हैं। मैंने आपको बताया है कितने निष्कर्ष निकल सकते हैं, सात। सात निष्कर्ष यहां से निकल सकते हैं। पहला तो हो जाएगा कुछ बी ए हैं, कुछ बी ए है, पहला निष्कर्ष। दूसरा हो जाएगा सभी पर आधारित कि सभी ए बी हैं, ठीक है। तीसरा हो जाएगा सभी बी ए हैं, ठीक है। चौथा हो जाएगा आपका आ, कुछ ए बी नहीं है। आगे हो जाएगा आपका पांचवा कुछ बी ए नहीं है। उसके बाद हो जाएगा छठा, उसके बाद हो जाएगा छठा कोई ए, कोई ए बी नहीं है, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा कोई बी ए नहीं है। तो आपको क्वेश्चन भी बनाना आना चाहिए, ठीक है। जरूरी नहीं आपको क्वेश्चन सीखना, भाई सीखना से ज़्यादा आप <coughs> इस तरह से भी देखो कि आप क्वेश्चन कैसे बनाओगे, कितने तरह के आपके क्वेश्चन पूछ सकता है एक निष्कर्ष से, ये चीज़ें भी आपको बनानी आनी चाहिए। भाई मैंने उन्हीं चार का जो कथन थे उन्हीं चार चीज़ों का यूज़ किया है। कुछ वाला हो गया, सभी वाला हो गया, कुछ आ, कुछ नहीं वाला हो गया, कोई नहीं वाला भी यहाँ पर निष्कर्ष हो गया। मैंने ये सेम देखिए कुछ बी ए है, कुछ ए बी है, ये रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा ऑलरेडी कथन दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको रिपीट नहीं करेंगे। I hope कि आपको क्लियर दिख रहा होगा और समझ में आ रहा होगा मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है।
तो ये चीज़ें आपको क्लियर हुई कि आप कितने निष्कर्ष निकाल सकते हो, सात निष्कर्ष। अब भैया इसमें कौन सा सही है कौन सा गलत है, इसको कैसे डिसाइड करेंगे? तो यही तो हमें सीखना है, कौन सा इसमें सही होगा कौन सा गलत होगा, ये चीज़ें हमें सीखनी है। तो हम सीधा करेंगे डायग्राम बना करके, ठीक है। डायग्राम से ही हमें सीखना है, यही एक बेसिक कॉन्सेप्ट होता है। और जो ट्रिक वाले कुछ आप सीखते हो हंड्रेड फिफ्टी वाले, वो हर जगह काम नहीं आएंगे, वो उस तरह से जो है आपको नहीं सीखना है। ओके, आपको कॉन्सेप्ट सीखना है ताकि आप किसी भी तरह का क्वेश्चन में, किसी भी तरह का क्वेश्चन हो SYLLOGISM से, आप उसको गलत ना करो। तो कॉन्सेप्ट सीखो, आप हर तरह का क्वेश्चन यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग में थोड़ा टफ लग सकता है, लेकिन जब धीरे धीरे आप सीखते चले जाओगे, जब आप कंप्लीट वॉच कर लोगे वीडियो को, तब आप जो है एक परफेक्ट जो है इसमें हो जाओगे। ओके, तो चलिए, ये कथन है आपका कुछ ए बी हैं। तो डायग्राम कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। कुछ ए, जैसे यहाँ पर ए है भाई, ये ए है, मैंने इसको ए मान लिया कि ये जो है पूरा ए है। उसने बोला है कुछ ए बी है, यानी ए का कुछ हिस्सा जो है बी में है, यानी कुछ ए बी है, यानी ए का कुछ हिस्सा बी से मिला हुआ है, यानी ये जो हिस्सा है ए का ये बी में निहित है, यानी बी से मिला हुआ है। समझ में आया? दिख रहा है ना, क्लियर है? ओके, तो ये बातें आपको समझ में आई कि इसको कैसे, डायग्राम को कैसे बनाएंगे, ये आपको समझ में आया कि कुछ ए बी है तो इसको कैसे हम डिज़ाइन करेंगे इस तरह से। ओके, कि ए का कुछ हिस्सा बी में है, है ना, ये ए का कुछ हिस्सा क्या हो गया, बी में हो गया। तो ये आपका पहला डायग्राम हो गया। आपको इस तरह से ही बनाना है, डायग्राम और तरीके से भी बन सकता है, ठीक है। ये पहला डायग्राम हो गया। दूसरा आप ऐसे भी बना सकते हो, सपोज that ये ए है, ठीक है, ए का कुछ हिस्सा आप यानी आधे से ज़्यादा हिस्सा भी ले सकते हो बी में, तब भी बात वही है, ठीक है, तब भी वही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। ये भी आपका डायग्राम ठीक है, ये भी सही है। आप डायग्राम ऐसे भी बना सकते हो, ऐसे भी आप बना सकते हो, ऐसे भी बना सकते हो, मतलब आपको बनाना नहीं है, इस तरह से आपको बनाना नहीं है, केवल बनाना ऐसे ही है। लेकिन मैं आपको बना करके दिखा रहा हूँ कि डायग्राम कितने तरीके से आप बना, मतलब बन सकता है। ये भी बन सकता है, ये डायग्राम भी सही है। कैसे सही है, ठीक है, ये ये देखिए आप, ए जो है पूरा यहाँ से भाई पूरा जो बड़ा वाला गोल है वो ए का हिस्सा है और इतना जो हिस्सा है वो बी ने घेरा हुआ है, ठीक है। वो इतना हिस्सा जो है ए का बी ने घेरा हुआ है। तो क्या कुछ ए यानी कुछ ए का हिस्सा बी के पास नहीं है क्या? बिल्कुल है, यानी कुछ ए बी है, कुछ ए बी है। भाई पूरा ए है यहाँ पर, लेकिन ए का कुछ हिस्सा क्या है, बी है, तो ये भी सही है, ठीक है। ये डायग्राम भी सही है और आप ऐसे भी बना सकते हो इस तरह से, ये भी आपका डायग्राम बन जाएगा, ये भी बन सकता है, गलत नहीं है, ये भी, ये भी बन जाएगा। कैसे? देखिए इसमें क्या है, सभी ए बी हैं, ठीक है भाई, सभी ए यानी ए को, पूरे ए को किसने घेर रखा है, बी ने, तो यहाँ पर सभी ए बी हो गए, ठीक है। इसमें आपको डाउट हो रहा होगा कि ये कैसे बन गया, लेकिन बन सकता है ये भी। कैसे? सभी ए यहाँ पर बी हो रहे हैं, ठीक है। तो जब सभी ए बी है तो कुछ ए भी बी होंगे, जब सभी ए बी हैं तो कुछ ए भी क्या होंगे, बी होंगे। कैसे? समझ में आया? नहीं समझ में आया? जैसे जैसे मैंने बोला, जैसे ये मार्कर है कि पूरा मार्कर सफ़ेद है, आप इसको पूरे को सफ़ेद मानो, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट है, लेकिन आप इसको एक मिनट के लिए सफ़ेद मानो कि पूरा मार्कर सफ़ेद है। मैंने बोला पूरा मार्कर सफ़ेद है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि कुछ मार्कर सफ़ेद है, यानी इतना हिस्सा मार्कर का सफ़ेद है, तो क्या ये बात गलत है क्या? नहीं, सही बात है कि हाँ भाई इतना मार्कर का हिस्सा सफ़ेद है, ठीक है। भाई पूरा मार्कर सफ़ेद है यानी पूरा ए जो है बी है, सभी ए बी है, तो कुछ ए बी है यहाँ पर, कुछ ए भी बी हो जाएंगे, यानी पूरा मार्कर सफ़ेद है तो कुछ मार्कर भी सफ़ेद है, ये बात भी सही है, गलत नहीं है। तो यहाँ से भी आप बना सकते हो, ठीक है, समझ में आया? ओके। जैसे मेरे पास हज़ार रुपये हैं, जैसे मेरे पास हज़ार रुपये हैं तो मेरे पास पाँच सौ रुपये हैं, सही बात है। अगर मेरे पास हज़ार रुपये हैं तो मेरे पास पाँच सौ रुपये भी हैं, तो ये बात सही है, गलत नहीं है, ठीक है। यानी ये चीज़ें आपको सीख लेनी है। पहला, इस पहली बात तो आपको इस तरह से बनाना है, ये ही डायग्राम आपको यूज़ करना है। मैं आपको बना करके दिखा रहा था कि भाई इस तरह से भी आपके डायग्राम बन सकते हैं, ज़रूरत पड़ने पे बनाएंगे, बहरहाल इसी तरह से आपको बनाना है। ये हो जाएगा, ये ये भी हो जाएगा। भाई पूरा हिस्सा ए है और इतना हिस्सा बी ने घेर लिया, यानी कुछ हिस्सा जो है ए का बी ने घेर लिया, यानी कुछ ए जो है वो बी हो गए, ठीक है, समझ में आया? ओके। यहाँ से हमने क्या सीखा कि सभी ए बी हो रहे हैं। जब सभी ए बी के अंदर है तो क्या मैं कह सकता हूँ कि कुछ हिस्सा, मान लो ये वाला हिस्सा ये बी है, बिल्कुल आप कहोगे बिल्कुल बी है, क्योंकि भाई ये तो बी के अंदर ही है।
तो इस तरह से भी आपका डायग्राम बन सकता है। इसीलिए आपको सारी चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि ये डायग्राम क्यों बन रहा है। समझ में आया? चलिए, पहला पॉइंट हो गया आपका डायग्राम बनाने का। कुछ अगर कुछ वाला क्वेश्चन पूछेगा, कथन देगा, तो उसका डायग्राम कैसे बनाना है आपको मैंने बता दिया। ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। अब देखिए, अब आपसे पूछेगा क्वेश्चन, अब आपसे पूछेगा क्वेश्चन, यानी आपसे निष्कर्ष पूछेगा, आपको बताना है इसमें कौन सा निष्कर्ष सही है और कौन सा निष्कर्ष आपका गलत है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। अब देखिए, कुछ ए सॉरी कुछ ए बी है, ये कथन हो गया। अब पहला निष्कर्ष है हमारे पास कुछ बी ए है, हमें केवल यही वाला डायग्राम यूज करना, इसको आप इन तीनों को भूल जाओ, भूल जाओ इन तीनों को। ठीक है, हमें यूज करना है केवल ये वाला डायग्राम। ओके, उसने बोला कुछ बी ए है, तो कुछ बी, तो बी का इतना हिस्सा जो है, इतना हिस्सा वो ए है, यानी बिल्कुल सही बात है। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ से भी आप देख सकते हो, इन डायग्राम से भी चेक कर सकते हो। देखिए यहाँ पर भी बी का हिस्सा क्या है, ए है। यहाँ पर भी बी का हिस्सा क्या है, ए है। ठीक है, यहाँ पर भी बी का हिस्सा क्या है, ए है। तो चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यानी कि ये सही हो जाएगा, ये कथन आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। कोई दिक्कत कोई समस्या अगर हो तो आप डाउट पूछ सकते हो, मैंने नंबर आपको प्रोवाइड किया हुआ है। तो पहला आपका सही हो जाएगा। कैसे सही हो जाएगा आप खुद देख करके बताओ, तुक्का नहीं मारना। अगर समझ में नहीं आ रहा तो दोबारा देखो। ठीक है, मैं एक मतलब कॉन्सेप्ट सिखाना चाह रहा हूँ, मैं रटाना नहीं चाह रहा चीज़ों को। आप देखो ना, यहाँ पर कुछ ए बी है, भाई बी का जो कुछ हिस्सा है, इतना हिस्सा जो है बी का, ये जो हिस्सा है मैंने डार्क किया हुआ है, वो ए के अंदर है। ठीक है, और ए का हिस्सा बी के अंदर है, यानी आपस में ये कुछ ए बी हो जाएंगे, कुछ बी ए हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका राइट हो गया। ठीक है, अब अब नेक्स्ट देखते हैं, अगला देखते हैं, अगला देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका सभी ए बी हैं, सभी ए बी हैं। क्या सभी ए बी हैं? भाई सभी ए यहाँ पर बी दिखाई दे रहे हैं क्या आपको? सभी ए बी आपको दिखाई दे रहे हैं क्या? हमें नहीं दिखाई दे रहे। आप इसको मत देख लेना कि यहाँ पर सभी ए बी हैं, ये तो मैंने आपको कुछ ए के हिसाब से बना करके दिखाया है कि ऐसे बन सकता है, ऐसे बन सकता है, लेकिन इसमें ये वाला भी तो सही हो जाएगा, सभी ए बी है, तो ये केवल बन सकता है, यानी संभावना है, संभावना पर आधारित है ये, तो इसको हम ये नहीं मानेंगे। ओके, जब तक ये नहीं बोलेगा कि सभी ए बी हैं तब तक हम उसको नहीं बनाएंगे, लेकिन अगर संभावना है तो बना सकते हैं हम, ठीक है। बनाना केवल ये वाला है, इसीलिए मैंने बोला है कि डायग्राम हमेशा यही बनाना है। ओके, जितनी बात कथन में बोलेगा उतनी बातों का ही ध्यान रखना है हमें, एक्स्ट्रा बातें अपनी तरफ से ऐड नहीं करनी है। जब हमें यही बोला है कि कुछ ए बी हैं तो हम सभी ए को बी क्यों बनाएं, सभी ए को बी क्यों बनाएं, नहीं बनाएंगे। लेकिन हाँ, संभावना वाले केस में ये भी सही है, ये भी बन जाएगा अगर संभावना होगी तो। यानी अगर निष्कर्ष में संभावना दे करके पूछेगा सकता शक्ति वाला तो वो बन जाएगा, ठीक है, तब गलत नहीं है। चलिए, तो यहाँ पर बोला है सभी ए बी हैं, क्या सभी ए बी है क्या? नहीं है भाई, इतना हिस्सा तो बी नहीं है, केवल इतना ही तो हिस्सा बी के अंदर है, इतना हिस्सा बी के अंदर थोड़ी है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। आगे पूछा है सभी बी ए हैं, क्या सभी बी ए हैं क्या? नहीं है भाई, इतना हिस्सा बी का ए में है, बाकी का हिस्सा जो है इतना वो ए में नहीं है, यानी ये भी आपका गलत हो जाएगा। आगे है कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है। देखिए कुछ ए बी है और कुछ ए बी नहीं है। आपको यहाँ पर भी डाउट होगा, अच्छे से समझेंगे, ध्यान से समझेंगे। आपको आप बोलोगे सर ये तो ठीक है कि कुछ ए बी है तो कुछ ए बी नहीं है, ये बात सही होगी। लेकिन आप समझो ध्यान को, ध्यान से समझो, ये बात सही नहीं है, गलत है। कैसे गलत है? देखिए कुछ ए बी है ये हमसे बताया गया है, लेकिन हमसे ये थोड़ी नहीं बोला गया है कि भाई ये इतना हिस्सा बी नहीं हो सकता। भाई हमें ये नहीं बोला गया कि, कि मतलब बाकी का जो ए है वो बी नहीं हो सकता, ये थोड़ी बोला गया है। या हमसे ये नहीं बोला गया कि केवल कुछ ए बी है, यानी कि केवल इतना हिस्सा बी है, हमसे ये भी नहीं बोला गया। आप समझो इस बात को। जैसे मैं बोलता हूँ यहाँ पर मार्कर का ले लेते हैं हम एग्जाम्पल, ठीक है। जैसे मैंने इतना मार्कर के बारे में आपको बताया, ठीक है, ये मैंने नीचे का हिस्सा छिपा लिया, ये आपको दिखाई दे रहा होगा। मैंने बोला कुछ मार्कर सफ़ेद है, ये अगर मैंने बोला यहाँ पर कि कुछ मार्कर सफ़ेद है, यानी इतना हिस्सा जो दिख रहा है वो सफ़ेद है, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है। यानी आप ये नहीं बोलोगे कि जो नीचे का हिस्सा है, जो हम जिसके बारे में हमें पता नहीं है कि वो सफ़ेद नहीं है। आप बोल सकते हो क्या इसको? नहीं बोल सकते ना। ऐसे हो सकता है नीचे भी सफ़ेद हो, ठीक है, हो सकता है नीचे कोई और कलर हो, सफ़ेद ना हो। तो हम कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि भाई कुछ मार्कर सफ़ेद है और कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है। भाई इतनी बात तो हमें पता है कि कुछ मार्कर, जितना मार्कर आपको दिख रहा है ऊपर का, कि ये मार्कर सफ़ेद है, लेकिन जो मार्कर नहीं दिख रहा उसके बारे में आप नहीं बोल सकते हो कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है, ये बात आप नहीं बोल सकते हो, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ रही है? ठीक है, समझ में आई ना? मैं दोबारा से आपको समझाता हूँ, ठीक है। देखिए ये मार्कर है, सफ़ेद मार्कर है। अगर मैं इसके इतने हिस्से की बात करता हूँ, मैंने आधा छिपा लिया, आधे से ज़्यादा, कुछ हिस्सा आपको दिखा रहा हूँ इसका। मैंने बोला कि कुछ मार्कर सफ़ेद है, ये जो ऊपर का हिस्सा है मार्कर का वो क्या है, सफ़ेद है, ये मैंने बोला है। तो क्या इससे ये डिसाइड कर सकते हो आप कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है, यानी जो नीचे का हिस्सा जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है, क्या आप उसको डिसाइड कर सकते हो क्या कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है? आप डिसाइड नहीं कर सकते। हाँ भाई, हमें क्या पता, हमने जब हमें पता ही नहीं उसके बारे में कि सफ़ेद है या काला है या पीला है, तो हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं? वो सफ़ेद भी हो सकता है, काला भी हो सकता है, पीला भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हमें उसके बारे में पता ही नहीं है, ठीक है। हो सकता है पूरा का पूरा मार्कर सफ़ेद हो, ठीक है, ये भी हो सकता है, हो सकता है नीचे काला हो, कुछ भी हो सकता है ना। समझ में आया? यानी कुछ ए बी है, ये तो हमें दिया हुआ है, लेकिन कुछ ए बी नहीं है, इस बात को कंफर्म नहीं कहेंगे हम, ये क्या है, गलत हो जाएगा, कंफर्म नहीं है, ये गलत हो जाएगा। और कुछ बी ए नहीं है, ये भी गलत हो जाएगा, सेम बात है, ठीक है। हमें पता है कुछ बी ए है तो कुछ भी ए नहीं होंगे ऐसा कह, हम नहीं कह सकते हैं, गलत हो जाएगा अगर कहोगे तो, ठीक है, निष्कर्ष में आएगा तो गलत हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं। उसके बाद कोई ए बी नहीं है, भाई कोई ए बी नहीं है, सरासर झूठ बोल रहा है, हमें साफ साफ दिख रहा है बी में और ए में रिलेशन है, तो ये तो गलत हो जाएगा कि कोई ए बी नहीं है, सीधा सीधा गलत हो जाएगा। आपको समझ में आया? ठीक है, एक पॉइंट आपको और याद रखना है, अगर हमारा पॉजिटिव है, अगर कथन हमारा पॉजिटिव है तो आपका जो निष्कर्ष है वो निगेटिव नहीं आएगा, ठीक है। 99% आपका निगेटिव निष्कर्ष नहीं आएगा, 100% नहीं बोला मैंने, 99% बोल रहा हूँ कि अगर कथन पॉजिटिव है, जैसे यहाँ पर कहीं नोट नहीं दिया हुआ, निगेटिव बात नहीं है, कुछ ए बी है, एक पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये भी निगेटिव है तो ये तो कतई नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, निगेटिव वर्ड है, ठीक है। हाँ, ऊपर वाले जो है उसमें आ सकते हैं, तो इस तरह से भी आप जो है लगा सकते हो। एक केस में आ सकता है निगेटिव, अगर कथन पॉजिटिव है तो निगेटिव एक केस में आ सकता है, किसमें, अगर संभावना दी हुई हो तो उसमें आ सकता है, ठीक है, तो संभावना वाले में आ सकता है। ओके, बाकी आपका जल्दी से यानी 99 अगर सिंपल कथन है, संभावना नहीं है, सकता शक्ति नहीं उसमें बोला, तो फिर आपका नहीं आएगा, वो सही नहीं होगा कथन, चाहे आप 100% भी इसको गलत कर सकते हो, यानी आप उसको आंख बंद करके भी काट सकते हो। ओके, अगर संभावना नहीं है, हाँ संभावना वाला केस है तब आप जो है उस पर ध्यान देंगे, उसको पढ़ेंगे, समझेंगे, तब जा कर के उसको गलत या सही करेंगे। ठीक है, क्या आपको इतनी बात समझ में आई? ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आई होगी, I hope, उम्मीद करता हूँ। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन पर आते हैं कि इस पर आधारित क्वेश्चन कैसे आएंगे। कुछ पर आधारित क्वेश्चन, डायग्राम आपको बनाना आ गया होगा और जो कॉन्सेप्ट है वो भी थोड़ा बहुत तो आया ही होगा। ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं तो फिफ्टी फोर्टी परसेंट तो आया होगा। बाकी का हम आगे जब अभी क्वेश्चन में मैं आपको कराऊंगा वहाँ पर सीखेंगे। ठीक है, ओके, तो एक बार मैं रिपीट कर लेता हूँ। कुछ बी ए हैं, ये बात तो सही है क्योंकि हमें सीधा सीधा दिख रहा कुछ बी ए है। ठीक है, यानी बी का इतना हिस्सा ए है। सभी ए बी हैं, सभी ए बी का हमें नहीं पता, हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते। सभी तो हमें इतनी जगह खाली दिख रही है तो हम नहीं कहेंगे, गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, नहीं वाला आप डिलीट कर दो बिल्कुल सीधा सीधा। ठीक है, कोई दिक्कत? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखते हैं पहला, यानी कुछ पर आधारित प्रश्न। चलिए, पहला है आपका क्वेश्चन, कथन है पहला, कुछ डिब्बे गुड़ियां हैं। ए बी से मतलब है एक ही जगह कुछ भी दे सकता है, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, सेब, संतरा, केला, मतलब A to Z A B की जगह कुछ भी दे सकता है, उस पर आपको नहीं जाना है। ठीक है, ये मत सोचना कि मैंने ए और बी के बारे में ही बताया, भाई इनकी जगह कुछ भी आ सकते हैं। जैसे क्वेश्चन में बोल रहा है कि कुछ डिब्बे गुड़ियां हैं, कुछ डिब्बे गुड़ियां हैं। आगे है कुछ गुड़ियां कलम है, कुछ गुड़ियां कलम है। ठीक है, ये आपके कथन है। ये क्या है भैया? कथन।
तो कथन आपके दिए हैं, दो कथन हैं, कुछ डिब्बे गुड़िया हैं और कुछ गुड़िया कलम हैं। ये चीज़ें आपको समझ में आई, क्लियर है ना। अब यहाँ पर निष्कर्ष देख लेते हैं, निष्कर्ष में क्या क्या है। तो पहला निष्कर्ष क्या है? पहला निष्कर्ष है आपका कुछ डिब्बे कलम हैं, कुछ डिब्बे कलम हैं। दूसरा निष्कर्ष है आपका, भाई एक निस, एक कथन से आपके सात निष्कर्ष बन सकते हैं, तो दो से आपके डबल बन जाएंगे, ठीक है। तो उतने पूछेगा नहीं, तीन चार निष्कर्ष पूछ पूछता है, तो वही हम थोड़े बहुत ही यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। बाकी आपको मैंने बता दिया कि सात में से केवल आपका एक ही सही हुआ था, ओके। चलिए दूसरा है कुछ कलम डिब्बे हैं, कुछ कलम डिब्बे हैं। तीसरा हो जाएगा आपका, तीसरा क्या हो जाएगा, कुछ कलम गुड़ियां हैं, कुछ कलम गुड़ियां हैं। चौथा हो जाएगा आपका सभी कलम गुड़ियां हैं, सभी कलम, ठीक है। पांचवा हो जाएगा कुछ कलम गुड़ियां हैं, कुछ कलम गुड़ियां हैं। छठा हो जाएगा आपका कुछ गुड़िया कलम नहीं है, ठीक है। ये आपसे पूछा है। तो ये आपके निष्कर्ष मैंने लिख दिए हैं, आपको बताना है कौन सा निष्कर्ष सही होगा, कौन सा गलत होगा, कौन सा सही होगा, कौन सा गलत होगा, इतना ही आपको बताना है। सबसे पहले आप डायग्राम बनाओ, डायग्राम बनाएंगे, डायग्राम बनाएंगे। कुछ डिब्बे गुड़ियां हैं, तो मैंने आपको डायग्राम बनाना सिखाया है, ठीक है। कैसे बनाएंगे, इस तरह से बनाएंगे। कुछ डिब्बे, कुछ डिब्बे क्या हैं, गुड़ियां, कुछ डिब्बे, तो कुछ वाला हम डायग्राम ऐसे बनाते हैं, क्या है, गुड़ियां, ओके। तो कुछ डिब्बे गुड़ियां हैं। आगे बोला है कुछ गुड़िया कलम है, तो कुछ गुड़िया जो है वो क्या है? कलम है। ठीक है, ये हमारा डायग्राम बन गया। कुछ डिब्बे गुड़िया है, कुछ गुड़िया डिब्बे हैं, ये हमारा डायग्राम बन गया। ठीक है, I hope कि आपको डायग्राम समझ में आया होगा। समझ में आ गया ना? कुछ डिब्बे गुड़िया हैं, इसी तरह से बनाएंगे कुछ वाला। ठीक है, यानी इतना हिस्सा जो है वो गुड़िया का हो जाएगा और कुछ गुड़िया कलम है, यानी कुछ गुड़िया का हिस्सा ये कलम में चला जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब निष्कर्ष देख लेते हैं एक एक करके, निष्कर्ष में क्या है। ठीक है, तो पहला निष्कर्ष है आपके पास कुछ डिब्बे कलम हैं। कुछ डिब्बे यानी ये जो डिब्बे हैं वो कलम हैं। क्या इस में आपको नज़र आ रहा है क्या कि डिब्बे और कलम में कोई रिलेशन है? डिब्बे और कलम में कोई रिलेशन आपको नज़र आ रहा है क्या? नज़र नहीं आ रहा। ठीक है, नज़र नहीं आ रहा, यानी हमें कथन कथन में डिब्बे और कलम में कोई रिलेशन नहीं दिया हुआ, तो निष्कर्ष में भी कोई रिलेशन नहीं निकलेगा, ये ध्यान रखना है यहाँ पर कुछ वाले सेंस में। तो कोई भी हमें संबंध नज़र नहीं आ रहा, यानी ये हो जाएगा आपका गलत। ठीक है, उसके बाद है कुछ कलम डिब्बे हैं, कुछ कलम डिब्बे हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, न तो डिब्बे कलम है और न ही कलम डिब्बे से संबंधित है, तो दोनों के दोनों आपके गलत हो जाएंगे। कुछ कलम गुड़िया हैं, नेक्स्ट है तीसरा आपका, कुछ कलम गुड़िया है। कुछ कलम, तो कलम का इतना हिस्सा क्या है वो गुड़िया है, तो ये बात आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी, एकदम एक्यूरेट हो जाएगी सौ परसेंट। ठीक है, उसके बाद बोला है सभी कलम गुड़िया हैं। सभी कलम, क्या सभी कलम गुड़िया है? क्या सभी कलम गुड़िया के अंदर है क्या? नहीं है, यानी कुछ कलम है, केवल इतना हिस्सा है, बाकी का इतना हिस्सा जो है वो गुड़िया से बाहर है। तो इतनी बात समझ में आई, तो जब बाहर है तो सारे के सारे गुड़िया के अंदर नहीं है, यानी ये भी आपका गलत हो जाएगा। कुछ कलम गुड़िया हैं, कुछ कलम गुड़िया हैं, कुछ कलम गुड़िया हैं, ये तो सही है। कुछ कलम, कुछ कलम जो है वो गुड़िया के अंदर है। ओके, दो बार रिपीट हो गया क्या? चलिए ये दो बार रिपीट हो गया। उसके बाद कुछ कलम, कुछ कलम, कुछ गुड़िया, एक मिनट, कुछ कलम गुड़िया नहीं है, कुछ कलम यहाँ पर था, गुड़िया नहीं है, ये देखेंगे थोड़ा सा गलत लिखा गया। और कुछ गुड़िया कलम नहीं है, कुछ गुड़िया कलम नहीं है, ठीक है। तो ये था आपका। तो ये देख लेते हैं, कुछ कलम गुड़िया नहीं है, कुछ कलम गुड़िया नहीं है। तो इस बात को आप कह सकते हो क्या? मैंने आपको बताया है कुछ कलम गुड़िया है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि कुछ कलम गुड़िया नहीं है, क्योंकि क्योंकि भैया हमें नहीं पता, <clears throat> हमें केवल कुछ के बारे में ही पता है। हमें <clears throat> हमें इतना पता है कि कुछ कलम गुड़िया है, हमें ये नहीं पता कि बाकी का कलम गुड़िया है या नहीं है, हमें नहीं पता। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था, मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ। <clears throat> देखिए ये आपका मैंने मार्कर का एग्जाम्पल लिया था, ठीक है। मैंने बोला था कि कुछ मार्कर सफ़ेद है, ये जो मार्कर का इतना हिस्सा वो सफ़ेद है, तो इससे ये डिसाइड कर सकते हो क्या आप कि बाकी जो बचा हुआ मार्कर है वो सफ़ेद नहीं है? यानी आप ये बोल सकते हो कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है, भाई कुछ तो सफ़ेद है, और आप ये नहीं कह सकते कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं है, हमें नहीं पता बाकी का मार्कर सफ़ेद है या नहीं है, यानी कुछ मार्कर सफ़ेद है या नहीं है, बाकी का हमें नहीं पता। लाल भी हो सकता है, पीला भी हो सकता है, सफ़ेद भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं पता। तो ये सीधा सीधा क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। और ये भी क्या हो जाएगा आपका, कुछ गुड़िया कलम नहीं, ये भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको निष्कर्ष को सही गलत करना आ गया होगा कि कौन सा निष्कर्ष आपका सही हो सकता है, कौन सा गलत हो सकता है, ठीक है। बाकी इधर और वाली जो कंडीशन होती है वो हम आगे पढ़ेंगे, ओके। केवल यहाँ पर हमें सही और गलत ही बताना है, कौन सा सही हो सकता है, कौन सा गलत, ठीक है। समझ में आया? इतनी बातें आपको समझ में आई तो ये डायग्राम आपको बनाना आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं अगला question, question number next, question number next देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास, कथन है, कथन है कुछ बाइक कारें हैं, कुछ, हिंदी में लिख देता हूं मैं, कुछ बाइक कारें हैं, ठीक है। आगे है कुछ कारें ट्रक हैं, कुछ कारें ट्रक हैं, ये आपका कथन है, ठीक है। अब निष्कर्ष देख लेते हैं, निष्कर्ष में क्या क्या है। निष्कर्ष में है कुछ ट्रक बाइक हैं, पहला है कुछ ट्रक बाइक हैं। दूसरा निष्कर्ष है कुछ ट्रक कार हैं, कुछ ट्रक कार हैं। तीसरा निष्कर्ष है कुछ कारें बाइक हैं, कुछ कारें बाइक हैं। चौथा है आपके पास निष्कर्ष कुछ कारें बाइक नहीं हैं, कुछ कारें बाइक नहीं हैं। उसके बाद है कुछ कारें बाइक नहीं हैं, कुछ ट्रक कार नहीं हैं, कुछ ट्रक कार नहीं है। ठीक है। छठा है आपका कुछ ट्रक कार नहीं है। ये इतने ही हैं आपके। ठीक है। तो पांच निष्कर्ष है, इसमें आपको बताना है कौन सा सही होगा कौन सा गलत। ठीक है, कौन सा सही और गलत बताने हैं केवल, कौन सा सही होगा कौन सा गलत होगा। ठीक है, तो डायग्राम कैसे बनेगा भैया? कुछ बाइक कार हैं, कुछ बाइक क्या है भैया, कार है। तो ये कुछ बाइक, अगर ये बाइक है तो बाइक का कुछ हिस्सा क्या है, वो कार है। ठीक है, बाइक का कुछ हिस्सा यानी बाइक का इतना हिस्सा क्या है, कार है। उसके बाद है कुछ कारें ट्रक हैं, तो कुछ कार यानी कार का कुछ हिस्सा, इतना हिस्सा क्या है, ट्रक है, तो ट्रक। ओके, समझ में आया? कोई दिक्कत? डायग्राम आप आसानी से बना सकते हो, कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए, आसानी से आप बना सकते हो। ठीक है, तो ये आपका कथन है जिसको हमने डायग्राम के रूप में बना लिया है। तो इसी के आधार पर आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं, यानी निष्कर्ष निकालने हैं, कौन सा निष्कर्ष यहाँ पर सही होगा कौन सा गलत होगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। पहला है कुछ ट्रक बाइक हैं, कुछ ट्रक बाइक हैं। क्या बाइक और ट्रक में कोई संबंध आपको दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। आप बोलोगे नहीं दिखाई दे रहा, तो ये क्या हो जाएगा, गलत। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कुछ ट्रक कार हैं, कुछ ट्रक कार हैं, बिल्कुल सही बात है, कार है। ये जो ट्रक का हिस्सा है कुछ, वो क्या है, कार है, तो ये सही हो जाएगा। कुछ कारें बाइक हैं, कुछ कार बाइक है, कार और बाइक में रिलेशन है ना, तो यानी कि ये जो हिस्सा है कार का वो बाइक है, यानी ये बात भी आपकी सही है। ठीक है, ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी।
आगे है कोई कारें बाइक नहीं है, कोई कारें बाइक नहीं है, कोई कार बाइक नहीं है भाई, कार तो बाइक है, गलत हो जाएगा, ठीक है भाई, कार तो बाइक से संबंधित है ना, तो हम नहीं वाला इसको कभी ये सही नहीं होगा, और नहीं वाला तो आपको काट देना है, बिना पढ़े आप काट काट दोगे, बाकी कॉन्सेप्ट भी सीखना ज़रूरी है। कुछ ट्रक कार नहीं है, कुछ ट्रक कार नहीं है, ठीक है, कुछ ट्रक कार नहीं है भाई, कुछ ट्रक तो कार है, लेकिन हमने क्या बोला था, ये हम नहीं बता सकते कि कुछ ट्रक कार नहीं है, क्योंकि हमें कुछ बाकी के जो है उसके बारे में नहीं पता। हो सकता है पूरी कार ट्रक के अंदर आ जाए, ठीक है, यानी पूरा ट्रक कार के अंदर आ जाए, या हो सकता है पता नहीं क्या हो, हमें नहीं पता, तो हम इसको क्या करेंगे, गलत करेंगे। तो I hope कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी। और अगर मैं अब बात करूँ यहाँ पर सकता शक्ति वाला, सकता शक्ति, ठीक है, यानी अगर सकता शक्ति लगा करके दे दे, यानी संभावना, अगर आपको निष्कर्ष में सकता शक्ति लगा करके दे दे, यानी संभावना दे दे, तो फिर क्या करेंगे। चलिए संभावना वाले दो निष्कर्ष मैं लिख देता हूँ। कुछ ट्रक बाइक हो सकते हैं, ठीक है, पहला है आपका कुछ ट्रक बाइक हो सकते हैं, दूसरा है कुछ बाइक कारें नहीं हो सकती, कुछ बाइक कारें नहीं हो सकती है, ठीक है। तो ये दो निष्कर्ष हैं आपके संभावना वाले, आप मुझे बताइए इनमें से कौन सा सही होगा, कौन सा गलत होगा। पहला है आपका कुछ ट्रक बाइक हो सकते हैं, दूसरा है कुछ बाइक कारें नहीं हो सकती है। तो ये आपका संभावना वाला केस है, तो इसमें आप बताइए मुझे कि कौन सा सही हो सकता है, कौन सा गलत। तो देख लेते हैं पहला, कुछ ट्रक बाइक हो सकती हैं। ट्रक कहाँ पर है हमारा, ये है, और बाइक कहाँ पर है, ये है। क्या कुछ ट्रक यानी ट्रक का कुछ हिस्सा बाइक के अंदर आ सकता है? आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। कैसे भाई, ये अगर बाइक है, ठीक है, और ये कार है, ठीक है, तो हमें क्या करना है, कुछ कार ट्रक बनानी है ना, तो कुछ कार ट्रक तो यहाँ पर भी ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है भाई, कुछ कार ट्रक ऐसे, तो कुछ ट्रक का हिस्सा यहाँ पर क्या आ जाएगा, यानी ये वाला डायग्राम संभावना वाला डायग्राम है ये, संभावना, ठीक है, यानी जब सकता सकती, तो यानी कि कुछ ट्रक जो है यहाँ पर बाइक हो सकती हैं, यानी कि ये कहना गलत नहीं है कि कुछ ट्रक बाइक हो सकते हैं, ये बिल्कुल सही बात है, हो सकते हैं भैया, हो सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा।
आगे बोला है कुछ बाइक कारें नहीं हो सकती है। कुछ बाइक, ये जो बाइक है वो कारें नहीं हो सकती है, ये भी सही है। कैसे सही है? देखिए कुछ बाइक तो कार है, लेकिन जो बाकी की बाइक है वो हमें नहीं पता उसके बारे में कि वो कार है या फिर नहीं है, यानी कि संभावना है वहाँ पर, हो भी सकती है नहीं भी। तो जब संभावना में सकता सकती लगा देंगे तो हमारा वो सही हो जाएगा। ठीक है, जैसे फिर से मैं इस पर एग्जाम्पल देता हूँ मार्कर वाला। जैसे मैंने बोला मार्कर, कुछ मार्कर वाइट है, कुछ मार्कर सफ़ेद है। अगर मैं बोलूँ कि कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं हो सकता, भाई कुछ के बारे में तो मैंने दिखा दिया, बाकी का जो बचा हुआ है क्या उसमें कुछ मार्कर सफ़ेद नहीं हो सकता? क्या ये बात सही है या गलत है? सही बात है भाई, हमें इतने के बारे में ही पता है, बाकी नीचे के बारे में नहीं पता। नीचे का हो सकता सफ़ेद ना हो, ठीक है, हो सकता पूरा सफ़ेद हो, यानी हमें कंफर्म नहीं पता। जब कंफर्म नहीं पता है तो सकता सकती लगा करके हमारा निष्कर्ष सही हो जाता है, है ना, यानी नहीं हो सकता, ये संभावना है, यानी ये सही बात है बिल्कुल। ठीक है, तो इस तरह से आपको सकता सकती लगा करके चीज़ों को सीखना है संभावना वाले केस में। I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। ओके, तो चलिए आगे एग्जाम्पल और देखते हैं। तो ये कुछ वाला जो एग्जाम्पल है आपको समझ में आया होगा। एग्जाम्पल और भी है, बाकी बहुत लंबा हो जाएगा, अगर मैं सारे एग्जाम्पल लिखता हूँ तो बहुत लंबी क्लास हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। तो कुछ वाला आपको समझ में आया होगा, जितना मैंने आपको बताया है इतनी बातें आपको समझ में आई होगी। अब सभी पर आधारित देख लेते हैं। ठीक है, सभी पर आधारित, सभी पर आधारित, तो सभी वाले डायग्राम को कैसे बनाना है देख लेते हैं। ठीक है, सभी पर आधारित। चलिए एक आप और इसको सीखेंगे, कुछ वाले डायग्राम में एक क्वेश्चन और सीखेंगे, फटाफट से मैं आपको जो है बता देता हूँ। कुछ पशु, कुछ वाला ही डायग्राम है अभी, मतलब क्वेश्चन है। कुछ पशु, कुछ पशु हाथी हैं, आपको बताना है तुरंत से। ठीक है, कुछ पशु, कुछ हाथी बाघ हैं। ठीक है, ये आपका कथन है और यहाँ पर मैं आपको निष्कर्ष लिख करके देता हूँ। पहला है आपका कुछ पशु बाघ हैं, दूसरा हो जाएगा कुछ बाघ हाथी हैं, कुछ बाघ हाथी हैं। तीसरा हो जाएगा आपका कुछ हाथी या कुछ हाथी पशु हैं, कुछ हाथी पशु हैं। उसके बाद हो जाएगा चौथा कुछ हाथी आ, कुछ हाथी पशु नहीं है, कुछ हाथी पशु नहीं है, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा आपका कुछ बाघ पशु नहीं है। उसके बाद हो जाएगा कुछ पशु बाघ नहीं है, कुछ पशु बाघ नहीं है, ठीक है। तो ये है आपका, फटाफट से आपको करना है, बताना है कौन सा निष्कर्ष सही है और कौन सा निष्कर्ष यहाँ पर गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, इसमें आपको बताना। जल्दी से फटाफट से बताइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं और सीधा चलते हैं। तो डायग्राम बनाओ जल्दी से। कुछ पशु हाथी है, कुछ पशु, मानो ये पशु है और पशु पशु का कुछ हिस्सा जो है क्या है, हाथी है, ठीक है, यानी इतना हिस्सा जो है वो हाथी में मिला हुआ है, ठीक है। कुछ हाथी बाघ हैं, देखिए हम यहाँ पर नहीं बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर अगर मैं यानी इस तरह से मैं डायग्राम बनाता हूँ ऐसे करके, तो हाथी का और हाथी का और पशु का संबंध हो जाएगा, जो कि हमें कथन में दिया ही हुआ नहीं है। जब कथन में दिया हुआ नहीं है तो हम ऐसे नहीं बनाएंगे, तो कैसे बनाएंगे, जैसे हम बनाते हुए आ रहे हैं, यानी कि ये वाला हिस्सा ही, यानी इधर बनाएंगे, क्या है, बाघ। तो ये जो हिस्सा है हाथी का वो क्या है, बाघ है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब निष्कर्ष देख लेते हैं। कुछ पशु बाघ हैं, कुछ पशु बाघ है, क्या पशु का और बाघ का संबंध है क्या? नहीं है, नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कुछ बाघ हाथी है, कुछ बाघ हाथी है, बिल्कुल सही बात है कि बाघ का ये हिस्सा जो है वो हाथी है, सही हो जाएगा। कुछ हाथी पशु हैं, कुछ हाथी पशु हैं, सही बात है, ये जो हिस्सा है हाथी का ये पशु हो जाएगा। कुछ हाथी पशु नहीं है, तो ये क्या बात हो जाएगी, गलत हो जाएगी। नहीं वाले सारे के सारे आपके गलत हो जाएंगे, आंख बंद करके आप गलत कर सकते हो। एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया है कई बार, ठीक है। और यहीं पर अगर सकता शक्ति करके पूछ ले, सकता शक्ति यानी सकता शक्ति अगर करके आपसे पूछे, यानी संभावना वाले प्रश्न आपसे पूछ ले निष्कर्ष, तो क्या करोगे, कुछ पशु बाघ हो सकते हैं। अगर ये आपसे पूछेगा कुछ पशु बाघ हो सकते हैं। दूसरा पूछेगा आपसे, कुछ हाथी पशु नहीं हो सकते, कुछ हाथी पशु नहीं हो सकते। अगर इस तरह से आपसे पूछे तो भैया क्या करोगे आप, कौन सा सही लगाओगे कौन सा गलत लगाओगे, जल्दी से बताओ। अगर संभावना वाला क्वेश्चन पूछ ले सकता शक्ति लगा करके, सकता शक्ति का मतलब क्या है भाई, संभावना ही तो है। तो अगर ये पूछ ले आपसे तो फिर आप कैसे करोगे। चलिए पहला देख लेते हैं, कुछ पशु बाघ हो सकते हैं। क्या कुछ पशु, ये जो पशु है वो बाघ हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं। संभावना के केस में डायग्राम ये वाला बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, है ना। यानी इन दोनों में हम संबंध हो सकता है, ये संभावना है, तो यानी ये सही हो जाएगा, ठीक है। अगर बोले है, जैसे यहाँ पर बोला है कुछ पशु बाघ हैं, जैसे यहाँ पर बोला है, जैसे यहाँ पर बोला है कुछ पशु, जैसे ये बोला है कुछ पशु बाघ है, अगर डायरेक्ट बोल रहा है तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें तो पता ही नहीं इन दोनों के बारे में, भाई हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते, क्योंकि मना नहीं किया है कथन में, ठीक है। अगर मना नहीं किया तो हो भी सकते नहीं भी हो सकते, ठीक है। तो इसलिए अगर डायरेक्ट बोल रहा है ये गलत हो जाएगा, लेकिन अगर ये बोले कि कुछ पशु बाघ हो सकते हैं तो ये ठीक हो जाएगा। आगे कुछ हाथी पशु नहीं हो सकते, कुछ हाथी पशु नहीं हो सकते, सही हो जाएगा सकता शक्ति के केस में कि भैया इतना हिस्सा ही तो है हाथी का पशु, ठीक है, कुछ इतना हिस्सा, बाकी का ये जो बचा हुआ हिस्सा वो नहीं हो सकता, वो पशु में नहीं आ सकता, ये बात सही है, हो सकता है कि ना आए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ लेनी है और डाउट नहीं रखना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो ये चीज़ें आपको समझ में आई, कुछ वाली जो चीज़ें हैं मैंने चार पांच प्रश्न से आपको समझाया है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ेंगे और देखते हैं, सभी पर आधारित देखेंगे तो सभी ए बी हैं। अगर सभी वाला होगा तो कैसे लिखा होगा, सभी ए बी हैं, ठीक है। ये आपका होगा कथन लिखा हुआ, सभी ए बी हैं। तो इसका डायग्राम कैसे बनाएंगे अभी सीखेंगे। बाकी इससे कितने निष्कर्ष निकल सकते हैं, एक कथन से कितने निष्कर्ष निकल सकते हैं, सात निष्कर्ष, सात निष्कर्ष आप निकाल सकते हो। देखिए सभी पहला हो जाएगा सभी बी ए हैं, पहला निष्कर्ष। दूसरा हो जाएगा कुछ ए बी हैं। तीसरा हो जाएगा कुछ बी ए है। चौथा हो जाएगा चौथा हो जाएगा चौथा हो जाएगा आपका कुछ ए बी नहीं है। पांचवा हो जाएगा कुछ बी ए नहीं है। सिक्स नंबर पे हो जाएगा सभी ए। सिक्स नंबर पे कौन सा हो जाएगा? सभी वाला। तो सभी या सभी नहीं, सभी वाला तो हो गया, आगे हो जाएगा कोई ए बी नहीं है। सातवां हो जाएगा कोई बी ए नहीं है। कुल मिलाकर के सात निष्कर्ष, सात निष्कर्ष आपके निकल सकते हैं, सात निष्कर्ष आपके निकल सकते हैं। ये सातों के सातों मैंने आपके सामने लिख दिए, ठीक है। एक कथन से सात निष्कर्ष आप निकाल सकते हो। अब डायग्राम बना लेते हैं, कैसे बनेगा। सभी ए बी हैं, यानी कि ए का जितना भी हिस्सा है वो सारा का सारा बी के अंदर आना चाहिए। सभी ए बी है, इसका मतलब क्या है कि ए का सारा का सारा हिस्सा बी के अंदर आना चाहिए, यानी कि ये सारा का सारा हिस्सा बी के अंदर आना चाहिए, तभी जाकर के सारे के सारे ए, यानी ये जितने भी ए है ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, बी हो जाएंगे। तो ये डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए, समझना आना चाहिए कि सारे के सारे ए जो है वो बी हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं निष्कर्ष। पहला निष्कर्ष है आपके पास सभी बी ए हैं, सभी बी ए हैं। क्या सभी बी ए आपको दिखाई दे रहे हैं क्या? नहीं है। कैसे नहीं है? देखिए बी का केवल इतना हिस्सा ही तो ए ने घेरा हुआ है, बी का केवल इतना हिस्सा ए ने घेरा हुआ है, बाकी तो बच रहा है ना, बाकी का हिस्सा तो बच रहा है इधर का, ओके, ये तो हिस्सा खाली है, बचा हुआ है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ क्या सभी ए, क्या सभी बी ए हैं? तो गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट आप ये ध्यान रखेंगे, दूसरा पॉइंट क्या ध्यान रखना है इसमें, देखिए सीधा मतलब कॉन्सेप्ट तो मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मैंने कॉन्सेप्ट बताया, बाकी आप सीधा एक ये भी याद रखेंगे डायरेक्ट के अंदर वाला बाहर वाले का क्या होता है, सभी होता है। अगर मैं बोलूँ ठीक है, एक सेकेंड, ओके। अगर मैं बोलूं कि सभी ए बी हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन अंदर वाला जो है बाहर वाले का, सॉरी बाहर वाला जो है अंदर वाले का कुछ होता है, तो ये क्या होगा, कुछ होगा, यानी कुछ बी ए है, सही बात है, और सभी ए बी है, ये क्या है, ये भी सही बात है, ये सभी होगा, ठीक है, और ये कुछ भी हो जाएगा भाई, ये कुछ भी हो जाएगा, ये तो दोनों हो जाएगा, कुछ भी और सभी भी, सभी ए बी है, ये सही बात है। मैं इस डायग्राम की बात कर रहा हूँ, अगर इस तरह से डायग्राम आपका बन गया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, सभी ए बी है, सही बात है, कुछ ए बी है, सही बात है, ठीक है। अंदर से बाहर की ओर, सॉरी बाहर से अंदर की ओर जाएंगे तो क्या हो जाएगा, कुछ होगा, कुछ बी ए है, सही बात है, क्या सभी बी ए है, गलत बात है, ये गलत बात है, ठीक है, क्योंकि बाहर ये जो हिस्सा है बच जाता है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। तो पहला क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। अब बोला है कुछ ए बी है, यानी कुछ ए, ए का जो कुछ हिस्सा है, मान लो ए का इतना हिस्सा वो बी है, क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही बात है भाई, ए का इतना हिस्सा क्या है, बी के अंदर आ रहा है, ठीक है, तो ये बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, गलत नहीं है, ठीक है। कुछ बी ए है, कुछ बी यानी बी का जो इतना हिस्सा है वो क्या है, ए है, तो ये तो बात सही है बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद है कुछ ए बी नहीं है, तो कुछ ए बी नहीं है, निगेटिव वाला आप तुरंत आंख बंद करके कट कर दो, कट कर दो, ठीक है, आंख बंद करके कट कर दो अगर सिंपल बोला है। अगर संभावना वाले केस में बोले तो फिर चेक करना है, लेकिन अगर डायरेक्ट बोले तो आंख बंद करके कट कर देना है, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी। कैसे है, देखिए कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए जो है वो बी नहीं है, तो सरासर गलत बात है, क्योंकि सारे के सारे ए जो है वो बी है, ओके। कुछ बी ए नहीं है, देखिए कुछ बी ए नहीं है, कुछ बी जो है वो ए है, ठीक है, लेकिन जो बाकी का हिस्सा है उसके बारे में हमें नहीं पता कि वो ए है या फिर नहीं है, तो नहीं है हम डायरेक्ट नहीं बोल सकते कि ए, कि कुछ बी ए नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने पीछे दे दिया है। कोई ए बी नहीं, कोई वाला तो गलत हो जाएगा क्योंकि आपस में दोनों का रिलेशन है, तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे आपके, गलत हो जाएंगे। I hope कि ये चीज़ें आपको समझ में आई होगी। चलिए आगे देखते हैं। तो सभी को कैसे डिनोट करते हैं आपको समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए अब इस पर बेस हम क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर उसके बाद कुछ और सभी दोनों पर आधारित क्वेश्चन जो है हम बनाएंगे, ठीक है, ओके। चलिए तो इस पर आधारित क्वेश्चन हम देख लेते हैं। कथन है हमारे पास, क्या कथन है भैया? कथन है सभी तोते कोयल हैं। पहला है सभी तोते कोयल हैं। दूसरा है सभी कोयल खरगोश हैं। सभी कोयल खरगोश हैं। ठीक है, ये आपके कथन है। अब निष्कर्ष में क्या दिया हुआ है, निष्कर्ष और देख लेते हैं। निष्कर्ष में क्या दिया हुआ है। निष्कर्ष नंबर वन है सभी खरगोश तोते हैं। सभी खरगोश तोते हैं। दूसरा है आपका निष्कर्ष सभी तोते खरगोश हैं। सभी तोते खरगोश हैं। उसके बाद है तीसरा निष्कर्ष है सभी खरगोश तोते हैं। सभी खरगोश तोते हैं। चौथा निष्कर्ष है आपके पास है कुछ तोते को आ, कुछ तोते कोयल नहीं हैं। कुछ तोते कोयल नहीं हैं। पांचवा है कुछ तोते खरगोश हैं। कुछ तोते खरगोश हैं। तो कुल मिलाकर के पांच निष्कर्ष आपके सामने मैंने लिख दिए हैं। डायग्राम बनाओ और कोशिश करो कि इसमें कौन सा गलत है और कौन सा सही आपका निष्कर्ष है। तो कौन सा सही है और कौन सा गलत है, डायग्राम बना करके आप डिसाइड करो। तो भैया डायग्राम बनाते हैं। सबसे पहला है कुछ सभी तोते कोयल हैं, कि जितने भी तोते हैं, यानी ये जो तोते हैं सारे के सारे वो कोयल के अंदर आने चाहिए, सारे के सारे तोते, यानी ये इस तरह से आप बनाओगे। ठीक है, ये क्या हो जाएगी, कोयल। इतनी बात समझ में आई। उसके बाद क्या बोला है, सभी कोयल खरगोश हैं, यानी सारी की सारी कोयल जो है वो खरगोश के अंदर आनी चाहिए। ये क्या हो जाएगा, खरगोश। तो इस तरह से आपका डायग्राम बन जाएगा। डायग्राम बनाने में कोई दिक्कत अगर हो तो आप डाउट कमेंट करके भी पूछ सकते हो। ठीक है, तो डायग्राम बनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। चलिए अब देख लेते हैं निष्कर्ष।
निष्कर्ष में पहला निष्कर्ष है सभी खरगोश तोते हैं, कि ये सारे के सारे जो खरगोश है वो तोते हैं क्या? तो हमने पहले डिस्कस कर लिया कि बाहर वाला अंदर वाले का, यानी अगर बाहर वाले से अंदर वाले का कंपैरिजन करेंगे तो वो कुछ में जाएगा, ठीक है। यानी बाहर से अंदर की तरफ जाओगे तो कुछ होता है और अंदर से बाहर की तरफ आओगे तो सभी होगा, ठीक है। तो खरगोश से तोते की तरफ जा रहे हैं, यानी बाहर से अंदर जा रहे हैं तो केवल कुछ ही होगा, यानी सभी खरगोश तोते हैं, ये गलत हो जाएगा, कुछ ही होगा, ठीक है। और अंदर से बाहर को आते हुए दोनों चीज़ें सही होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, सभी तोते खरगोश हैं, सभी तोते खरगोश हैं, तो सभी तोते हम अंदर से बाहर की तरफ जा रहे हैं तो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। सभी खरगोश तोते हैं, सभी खरगोश तोते हैं, तो ये तो गलत हो गया, दोबारा से हमने रिपीट कर दिया इसको, ठीक है। कुछ तोते कोयल नहीं हैं। अब देखिए नहीं वाला तो हम आंख बंद करके कट कर देंगे, पहली बात तो ये कॉन्सेप्ट क्या है, कुछ तोते कोयल नहीं है। देखिए कुछ तोते, कुछ तोते कोयल नहीं है, भाई सारे के सारे जो है तोते वो कोयल हैं, तो बाहर हो ही नहीं सकते, नैक का तो यहाँ पर मतलब ही नहीं बनता, ठीक है, कि कुछ तोते कोयल ना हो, ओके, तो ये गलत हो जाएगा। कुछ तोते खरगोश हैं, कुछ तोते जो है खरगोश है, मैंने क्या बोला है, जब अंदर से बाहर की तरफ जाएंगे तो सभी भी सही होता है और कुछ भी सही होता है। कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया है कैसे होता है। भाई अगर सारे के सारे तोते खरगोश है तो अगर मैं इसका कुछ वाला पार्ट देखूं तो यानी ये पार्ट देखो, ये भी तो खरगोश के अंदर ही है, तो ये भी तो खरगोश है, यानी कि ये आपका सही हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये फाइंड करने होते हैं। और यहीं पर मैं अगर सकता शक्ति लगा करके दो आपको निष्कर्ष दूँ, जैसे कुछ कोयल खरगोश नहीं हो सकती है, कुछ कोयल खरगोश नहीं हो सकती। उसके बाद है दूसरा, कुछ खरगोश तोते नहीं हो सकते, कुछ खरगोश तोते नहीं हो सकते हैं। अगर ये पूछ ले भैया, ये अगर निष्कर्ष में हो तो क्या हो जाएगा, कुछ कोयल खरगोश नहीं हो सकती। देखिए कोयल और खरगोश ही है, तो सारी की सारी कोयल जो है खरगोश के अंदर आ रही है, तो बाहर तो इससे निकलने का कोई चांस नहीं है। अगर मैं ये बोलने लगूँ कि इतनी कोयल जो खरगोश नहीं होगी तो भैया गलत हो जाएगा, क्योंकि सारी की सारी कोयल जो है खरगोश के अंदर है और इससे बाहर नहीं निकल सकती, यानी कि ये तो सरासर गलत हो जाएगा।
अगला है कुछ खरगोश तोते नहीं हो सकते हैं। तो कुछ खरगोश, खरगोश ये है और तोते नहीं हो सकते। देखिए तोते का तो हिस्सा केवल इतना है, ये वाला हिस्सा, बाकी का जो है ये, बाकी का ये जो है बाहर का बचा हुआ है खरगोश का हिस्सा, वो हमें नहीं पता तोते हैं या नहीं हैं, यानी हम कह सकते हैं कि ये तोते नहीं हो सकते, ये सही बात है, ठीक है। इतना हिस्सा जो है नहीं, नहीं भी हो सकता, ठीक है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो ये जो है आपका ये दूसरा गलत हो जाएगा और बाकी के आपके देख ही सकते हो। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, थोड़ी बहुत तो आपको समझ में आ रहा होगा। और बाकी हम प्रैक्टिस जब करेंगे, बाकी चीज़ें जब समझ में आएगी, और <clears throat> अभी दोनों को मिक्स करके पढ़ेंगे, बाकी चीज़ें आपको तब समझ में आएगी। तो, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी वाले और कुछ वाले जो है आपको समझ में आए होंगे। एग्जाम्पल, अब हम दोनों को मिक्स करके पढ़ते हैं। देखिए मैं और एग्जाम्पल देता सभी पर आधारित, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हम यहीं पर इसको पॉज करते हैं, यानी इसको यहीं पर रोकते हैं और आगे हम दोनों पर आधारित एग्जाम्पल को पढ़ते हैं, ठीक है। दोनों पर आधारित एग्जाम्पल देखते हैं, चलिए, ताकि आपको क्वेश्चन बनाना आ जाए, क्योंकि क्वेश्चन तो यहीं से ज़्यादा पूछे जाते हैं। जो मैं अब कराने वाला हूं आपको, जो एग्जाम्पल मैं दूंगा, क्वेश्चन यहीं से आते हैं आपके ज़्यादा। चलिए, पहला क्वेश्चन है, कथन है पहला आपका, कुछ पुस्तकें उपन्यास हैं। दूसरा इसमें कथन है, सभी उपन्यास मैगजीन हैं, सभी उपन्यास मैगजीन है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें कुछ वाला भी कथन है आपका और सभी वाला भी, इसमें दोनों टाइप के कथन है। अब निष्कर्ष देखते हैं। निष्कर्ष है आपका पहला, पहला निष्कर्ष है सभी पुस्तकें मैगजीन हैं, सभी पुस्तकें मैगजीन हैं। दूसरा है कुछ पुस्तकें मैगजीन हैं, तीसरा है आपके पास कुछ उपन्यास मैगजीन है, कुछ उपन्यास मैगजीन हैं। आगे है भैया सभी उपन्यास मैगजीन हैं, सभी उपन्यास मैगजीन हैं। उसके बाद है सभी मैगजीन उपन्यास है, सभी मैगजीन उपन्यास है। ठीक है, तो ये आपके निष्कर्ष है और ये आपके कथन दिए हुए हैं। तो चलिए कैसे करना है, और इसी टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ज़्यादातर सिंपल क्वेश्चन होते हैं, टफ क्वेश्चन आपके नहीं हैं होते। ठीक है, तो सिंपल ही पूछता है। अब देखिए इसका कैसे डायग्राम बनाएंगे। कुछ पुस्तकें उपन्यास हैं, तो कुछ पुस्तकें, मान लो ये पुस्तकें हैं, तो इसका कुछ हिस्सा क्या है, उपन्यास है। हमने पढ़ चुका है, पढ़ लिया हमने कैसे इसको बनाते हैं, यानी ये जो कुछ हिस्सा है पुस्तकों का वो क्या है, उपन्यास है। ठीक है, आगे बोला सभी उपन्यास मैगजीन हैं, तो सभी उपन्यास मैगजीन हैं, तो क्या करेंगे हम, उपन्यास को मैगजीन के अंदर हमें रखना है, तो इस तरह से हमें बनाना पड़ेगा। ठीक है, ये क्या है, मैगजीन है। ठीक है भाई, हम इस तरह से बनाएंगे इसको, ये ध्यान रखना है। उपन्यास को मैगजीन के अंदर रखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली पुस्तक के, मतलब पुस्तक से टच होगा। ये जो मैगजीन है वो ऑटोमेटिकली पुस्तक से टच होगी ही होगी, क्योंकि हमें उपन्यास को अंदर रखना है मैगजीन के, तभी तो जाकर के सभी उपन्यास मैगजीन है। ये बातें आपको समझ में आ रही होगी, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, समझा चुका हूँ। ठीक है, अब चलिए अब देखते हैं निष्कर्ष पर। निष्कर्ष देखते हैं। पहला निष्कर्ष है सभी पुस्तकें मैगजीन हैं। सभी पुस्तकें यानी ये सारी की सारी पुस्तकें मैगजीन हैं क्या? तो गलत हो जाएगा भाई, इतनी पुस्तकें तो मैगजीन के अंदर आ रही है, बाकी की तो पुस्तकों का हमें नहीं पता कि ये मैगजीन है या फिर नहीं है, तो हम कैसे कह सकते हैं जब हमें पता ही नहीं है? तो सरासर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, गलत हो जाएगा। आगे है कुछ पुस्तकें मैगजीन हैं, कुछ पुस्तकें, हाँ बिल्कुल सही बात है कि पुस्तकों का ये जो हिस्सा है, ये जो पार्ट है वो क्या है, मैगजीन से मिला हुआ है, मैगजीन के अंदर है, यानी सही हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगला निष्कर्ष है, कुछ उपन्यास मैगजीन है। कुछ उपन्यास मैगजीन है, भाई ये सारे के सारे उपन्यास मैगजीन है, तो कुछ यानी अगर मैं बोलूँ कि इतना हिस्सा मैगजीन है क्या, यानी कुछ हिस्सा मैगजीन है क्या, तो सही बात है, सही बात है भाई, ये हिस्सा जो है ये भी तो मैगजीन के अंदर ही है, ठीक है, सही बात है। आगे बोलते सभी उपन्यास मैगजीन हैं, सभी उपन्यास, ये सारे के सारे उपन्यास मैगजीन हैं, तो सही बात है। सभी मैगजीन उपन्यास है, ये गलत हो जाएगा। कैसे गलत होगा, देखिए भाई इतना हिस्सा जो है मैगजीन का ये उपन्यास है, बाकी के हिस्से जो बचा हुआ है इसके बारे में हमें नहीं पता कि ये जो मैगजीन है वो उपन्यास है या फिर नहीं है। जब हमें पता ही नहीं है तो हम कैसे कह सकते हैं कि सभी मैगजीन उपन्यास है? नहीं कह सकते, गलत हो जाएगा। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। संभावना के केस में सही हो जाता, संभावना के केस में सही हो जाता, लेकिन यहाँ पर संभावना नहीं पूछी है, डायरेक्ट पूछा है। ठीक है, संभावना में पूछता तो सकता शक्ति लगा करके देता, डायरेक्ट हमसे यहाँ पर पूछा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, चलिए अगला कथन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कुछ शिक्षक विद्यार्थी है, आगे है सभी विद्यार्थी लड़कियां हैं। ठीक है, अब निष्कर्ष देखते हैं, निष्कर्ष में क्या क्या पूछा है। पहला निष्कर्ष है सभी शिक्षक लड़कियां हैं, सभी शिक्षक लड़कियां हैं। दूसरा निष्कर्ष है कुछ लड़कियां शिक्षक हैं, कुछ लड़कियां शिक्षक हैं। तीसरा हमसे पूछा है कुछ लड़कियां विद्यार्थी हैं, कुछ लड़कियां विद्यार्थी हैं। चौथा है सभी विद्यार्थी शिक्षक हैं, सभी विद्यार्थी शिक्षक हैं। तो चार निष्कर्ष हमको दिए हुए हैं, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। ठीक है, डायग्राम बना लेते हैं। सबसे पहले कुछ शिक्षक विद्यार्थी हैं, कुछ शिक्षक, ये अगर शिक्षक है तो कुछ जो हिस्सा है यानी इतना हिस्सा क्या है वो विद्यार्थी। ठीक है, आगे बोला है सभी विद्यार्थी लड़कियां हैं, यानी सारे के सारे जो विद्यार्थी है वो लड़की के अंदर जो है आएंगे। ठीक है, लड़की के अंदर जो है सारे के सारे विद्यार्थी आ जाएंगे। तो ये हमारा डायग्राम बन गया, कोई दिक्कत डायग्राम बनाने में आपको नहीं होनी चाहिए। चलिए निष्कर्ष है, पहला है सभी शिक्षक लड़कियां हैं। सभी शिक्षक, ये जो शिक्षक है वो सारे के सारे लड़कियां हैं क्या? गलत हो जाएगा, हमें नहीं पता, इतना हिस्सा जो है लड़कियां नहीं है। ठीक है, तो साफ साफ दिखाई दे रहा है। आगे कुछ लड़कियां शिक्षक हैं, कुछ लड़कियां शिक्षक हैं, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये जो लड़कियों का हिस्सा है वो शिक्षक से मिला हुआ है, यानी बिल्कुल सही बात है। कुछ लड़कियां विद्यार्थी हैं, कुछ लड़कियां विद्यार्थी है, यानी लड़कियों का ये जो हिस्सा है वो विद्यार्थी है, तो ये भी सही है। ठीक है, सभी विद्यार्थी शिक्षक हैं, सारे के सारे विद्यार्थी शिक्षक हैं, भाई हमें नहीं पता, गलत हो जाएगा, क्योंकि केवल इतना ही जो हिस्सा है विद्यार्थी का वही शिक्षक है, बाकी का हमें इधर नहीं पता और इधर विद्यार्थी का हमें नहीं पता। ठीक है, तो I hope कि ये आपको समझ में आया होगा किस तरीके से हमें करना है। और अगर यहीं पर आपको सकता शक्ति लगा करके दे दे, यानी संभावना वाला केस अगर दे दे तो कैसे करेंगे? संभावना वाला केस, जैसे सभी शिक्षक लड़कियां हो सकते हैं, सभी शिक्षक लड़कियां हो सकते हैं। दूसरा है संभावना वाले केस में सभी लड़कियां विद्यार्थी हो सकती हैं, सभी लड़कियां विद्यार्थी हो सकती हैं। ठीक है, तो संभावना के केस में अगर सकता शक्ति आपको लगा करके दे दे तो फिर कैसे करेंगे? चलिए आप मुझे बताइए क्या सही कौन सा है गलत कौन सा है। क्या सभी शिक्षक लड़कियां हो सकती है? सारी के सारे शिक्षक, ये जो शिक्षक है वो लड़कियां हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं। हम इस तरह से बना सकते हैं, जैसे ये शिक्षक है, ये क्या हो जाएंगे आपके विद्यार्थी, और ये जो है इस तरह से भी तो बन सकता है।
ये डायग्राम इस तरह से भी संभावना वाला केस अगर हो, संभावना वाले केस में ये डायग्राम हम ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। यानी ये जो देखिए इतना हिस्सा तो लड़कियां हैं, बाकी का हिस्सा हमें नहीं पता, लड़कियां भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो वो यही तो पूछ रहा है कि हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है। नहीं हो सकती है क्या? नहीं हो सकती, वो भी सही बात है, ठीक है। तो सकता सकती के केस में क्या है, ये सही हो जाएगा, यानी हमारा ये जो है राइट है। ओके, आगे है, सभी लड़कियां विद्यार्थी हो सकती है। सारी की सारी लड़कियां विद्यार्थी हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है, ये भी सही बात है, बिल्कुल हो सकती है, ठीक है। सारी के सारी लड़कियां विद्यार्थी हो सकती है, ये भी क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। जैसे कुछ लड़कियां विद्यार्थी है, कुछ मार्कर अगर सफ़ेद है तो क्या पूरा मार्कर सफ़ेद नहीं हो सकता? जैसे मैंने ये बोला है कुछ मार्कर सफ़ेद है, यानी मार्कर का इतना हिस्सा सफ़ेद है, तो बाकी का हिस्सा हमें नहीं पता कि सफ़ेद है या नहीं है, लेकिन क्या संभावना नहीं है कि बाकी का हिस्सा भी सफ़ेद हो? हो सकती है, संभावना है, यानी बाकी का हिस्सा भी सफ़ेद हो सकता है, यानी ये पूरा का पूरा मार्कर सफ़ेद हो सकता है और नहीं भी हो सकता, ये भी संभावना है कि ना हो, ठीक है। यानी संभावना वाले केस में नहीं भी सही है और यानी हो सकता है वो भी सही है और नहीं हो सकता वो भी सही है। यानी ये नीचे जो है वाइट हो भी सकता है और वाइट नहीं भी हो सकता, दोनों बात सही है, यानी कि ये हमारा जो है सही हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, question number next, question number next है हमारे पास, कथन है सभी बसें घर हैं, सभी बसें घर हैं, कुछ घर झीलें हैं। तो ये दो कथन है, निष्कर्ष में है, निष्कर्ष दिया हुआ है। निष्कर्ष में क्या है, कुछ बसें झीलें हैं, पहला है कुछ बसें झीलें हैं, दूसरा है कुछ झीलें बसें हैं, तीसरा हो जाएगा कुछ झीलें, कुछ झील घर हैं, कुछ झीलें घर हैं, चौथा हो जाएगा कुछ घर बसे हैं।
चलिए ये चार निष्कर्ष है, आप डायग्राम बनाओ और चारों के चारों निष्कर्ष सॉल्व करो। पहला है सभी बसें घर हैं, कि सारी की सारी जो बस हैं ये सारी की सारी बस जो है घर के अंदर आनी चाहिए, सारी की सारी बसें क्या है, घर के अंदर आनी चाहिए, ठीक है। आगे बोला है कुछ घर झीलें हैं, कुछ घर यानी ये जो कुछ घर हैं वो क्या हैं, झीलें, ठीक है। आप जब तक टच नहीं करोगे इस वाले हिस्से से, यानी इस बस से, जब तक हमें कथन में बोला ना हो। जब कथन में बोला ही नहीं है बस और झील का संबंध कोई भी, तो आप इससे टच नहीं करोगे, ठीक है। इस तरह से डायग्राम बनाना है आपको। अब देखिए पहला निष्कर्ष है कुछ बसें झीलें हैं, कुछ बसें, ये जो बसें हैं वो झीलें हैं। क्या बस में और झील में हमें कोई संबंध दिखाई दे रहा है क्या? हमें नहीं दिखाई दे रहा, तो गलत कर देंगे। कुछ झीलें बसें हैं, कुछ झील बसें हैं, तो यहाँ पर कोई संबंध, झील में और बस में कोई रिलेशन नहीं है, तो हम सरासर यहाँ पर गलत कर देंगे, ठीक है। उसके बाद है कुछ झीलें घर हैं, कुछ झीलें, जो झील का हिस्सा है ये वाला, वो क्या है, घर है, बिल्कुल सही बात है ये तो कि ये घर है, ठीक है। आगे कुछ घर बसे हैं, जो कुछ घर जो है यानी घर में इतना हिस्सा जो है वो क्या है, बस का है, यानी ये बात भी बिल्कुल सही होगी सौ परसेंट। इतना हिस्सा जो है घर का वो क्या है, बस ने घेरा हुआ है, यानी ये कुछ घर जो है वो बस है, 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 ठीक है। चलिए अगर यहीं पर भैया आपसे पूछे संभावना वाला केस, सकता शक्ति लगा करके दे दे, जैसे कुछ झीलें बसें हो सकती है, कुछ झीलें बसें हो सकती है। चलिए इसको आप बताइए, क्या कोई कुछ झीलें यानी ये जो झीलें हैं वो बसें हो सकती है क्या? क्या कुछ झीलें बसें हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है भैया। आप झील को ऐसे भी बना सकते हो, संभावना वाले केस में आप ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है, यानी हो सकती है, हो सकती है। इस तरह से आप, यानी ये बस है, ये क्या है, घर है, और आप इस तरह से भी बना सकते हो, क्योंकि मना नहीं किया है, ना ही बोला है ना ही मना किया है, तो आप किसी भी तरह से बना सकते हो, ठीक है। जब बोला नहीं है यानी संभावना के केस में, आप संभावना के केस में ऐसा बना सकते हो, ठीक है। नॉर्मली आपको ऐसे बनाना है जैसे मैंने आपको पहले बना करके बताया है, ठीक है। संभावना के केस में ये भी बन सकता है, यानी ये बात सही है, कुछ झीलें बसें हो सकती है, बिल्कुल सही बात है। तो दोस्तों देखिए इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। तो जो मेन जो जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं उसको हमने किया है, बाकी अभी आगे भी कराना बहुत सारा, मतलब बहुत सारी चीज़ें आगे भी कराऊंगा और प्रैक्टिस भी कराऊंगा। तो अभी काफ़ी सारा इसमें चीज़ें बची हुई हैं, ठीक है, वो अगली वीडियो में मैं कराने वाला हूँ, क्योंकि एक वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, यानी इसमें अगला टाइप जो है उनके साथ हम क्वेश्चंस लेकर के आएंगे और मैं पहले आपको सिखाऊंगा चीज़ें, फिर वैसे ही हम आगे क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.